हेलो स्टुडेंट कैसे हैं आप लोग आज हम देखेंगे सेकेंडिर फिजिक्स का एक टॉपिक है जो बोर्ड में एज लॉंग क्वेश्चन काफी बार आया हुए तो वह है जी एलेक्ट्रिक पुटेंचल मैंने कहा था कि एलेक्ट्रिक पुटेंचल में आगे दो सब है और एलेक्ट्रिक पुटेंचल एटा पॉइंट दू आप पॉइंट चार्ज तो टोपिक का नाम लेखते हैं जी एलेक्ट्रिक पुटेंचल पॉटेंचल एटा पॉइंट दू टू पॉइंट चार्ज थी एलेक्ट्रिक अच्छा सबसे पहले तो मैं इससे मिलता जो तक टॉपिक हमने फिर्स्टियर फिजिक्स में पढ़ा चप्टर नमबर फॉर में अब्सूरूड पॉटेंचल है थी तो इसका एक मिलता जूलता नाम है वो है जी एपसल्यूट इलेक्ट्रिक पुटेंचिल इसका एक और नाम है वो है एक्सल्यूट इलेक्ट्रिक पुटेंचिल एटा पॉइंट ठीक है तो सबसे पहले तो मैं आपको एक ग्रैविटेशनल नर्जी के लिए आसे एक्जैंपल देता हूं फिर हम इस टॉपिक की तरफ आते हैं ठीक है लैट्स पॉज यह मेरे पास एक बिल्डिंग है ठीक है इसके अंदर काफी जादा माले है ठीक है इसकी कहानी है जो हमने सब को सुनानी है वो कहानी आपने समझ ल तरफ लाए थैला पड़ा है उसका मैस है एम ठीक है मैं अजर गया अपने किसी दोस्त के साथ मैंने झाल में कि इस तेले में कितनी इंडिस्टोर है उसने का सर मिजह थैला जमीन से इस हाइट जी पर h पढ़ा हुए इदर से यह वह उसकता है जिस जो बंदा थैला ला लाहा नहीं एसकंद हो रहा यहांसे क्या होगा एम जी एच वान ठीक है फिर एक और बंदा वो कहेगा सर मैं तो लाये ही से थर्ड फ्लोर से था मतलब यह पॉसिबिल्टीज बन दिया ना कि थैला कहां पर पड़ा था पहले और कहां तक लाये गए यानिके हमें पता है कि जितना आप वर्क करोगे उतना ही उसके अंदर चे अब हर जगा यह क्या है डिफरेंट है तो इसमें बड़े घपले आ रहे थे तो इसके लिए हमने एक युनीक किसम इनर्जी निकाली जिसका नाम रखा था एपसलूट पोटेंशल इनर्जी मैंने कभी वो क्या थी उसने का सर वो इनर्जी तो थी वो एक्जाक्टली जमीन के रईफरेंस ने थी क्योंकि यह जो राफ्रेंस है यह चेंज हो रहे हैं तो आप बता ही नहीं सकते की इसके अंदर हकीकत हम इनर्जी कितनी स्टोर है हां इसके लिए जो इनर्जी यह वो इसके लिए हम इड़ेगी ऑ्सलूट पोटेंशटन और एक्स्प्रेशन मैं उत यह अर्थ वाकब है और जो आर है आर्थ के सेंटर से आर से ली गई है और यहां तक जितनी भी बनती है वह इनर्जी इसके अंदर स्टोर थी और उसका नाम रहा था हमने अपसली बनेशन लेड़ी अच्छा एक तो इसका यह फाइदा था एक इसका और भी फाइदा था सोच से हैं जूर से लिकिन वह बन्दा वचा उसके पास यहिंघा वाओ से उसके पास भींदिई स्टोर कि इसी से रहाए रहा शीडियों से हैं उसके और पहुंच गया इस जाहीं ही nya मेनश ज्यादा कि लेकिं जो उसकी होरिजेंटल पोत जो रस्तले वाली मेनट है कर देना हमने का ना इस डिरेक्शन में तो वार्क होता ही नहीं ना थेला पकड़के मैं ऐसे चलू थेले का वेड नीचे जहां में इदर रहा हूं एफ डॉट डी वर्क और एफ डॉट डी कमताबे कोज जीरो बन रहा है कोज जीरो क्या हो जाएगा ओ सुरी कोज 90 बन रहा है तो नहीं उतना वर्क किया उस इनर्जी का नाम के होगा अक्सलूड पटेंशल नहीं यह इनर्जी भी डिपैंड भी नहीं कर रही किसके ऊपर पाथ पर यह सिर्फ डिपैंड करेगी कि कहां पर पहले थी और कहां पर पाद में थी क्योंकि हम रहेंगे कंजर्वेटिव सेम इधर क्या है इस चीज़ को हम इधर अब एक और अंदाव से समझते हैं कि आप नहीं से पिछे वाला टॉपिक पड़ा वह टॉपिक इधर मैं पीन कर रहा हूं वह भी आप देख ले रहा है अब वह टॉपिक आपने पड़ा आपने का सार यह मेरे पास एक पोजिटिव च सिर्फिटिव चार्ज तो मैंने का यारर्यां पर पोइंट ऑữa कोईट बेंटलाने के लिए जितना ऑप वर्क किरोगे वह इस पॉंट के इधर कि दिफ्रस्ट के जने इस पॉइंट पॉइंट का पॉइंचल इस पॉइंच्यल हो आदा है यह जोमर्पार टैस्स चार्ड यह तो हिसका इसकोई कफिए जाइए पर कितना स्टोर करता है है यह depend करता है, मैंने किस चीज़ पर depend करता है, उसने आपको यह बताना पड़ेगा, कि आपने इसको पर कितना वर्क किया, पर उनिट चाहर तुमें पता है, तो वो इसका potential का difference आलेगा, मैंने कि याद यह work तो depend करता है, कभी कि आप लाये कहां से हो, उसने इसका यही तो roll है, कि आप बताई नहीं सकते, इसके अनर कितनी energy, जो potential है, इस जगह पर वो कितना है, उदर energy की बात है, इधर पोटेंशल की बात है, मैंने का भी वो क्यों, उसने का सर यह देखें यह इधर से भी तो इधर आ सकता है उसने का इधर से भी इधर आ सकता है तो हर जगह वर्क क्या होगा आपका डिफरेंट मैंने का हाँ यार हर जगह के लिए आस जो टोटल वर्क है वो तो डिफरेंट है तो उसने का सर पोटेंशल भी क्या होगा डिफ जो आपका चार्ज है यह कहां से आया यह सरफ बताएगा कि इस जगह पर इसके पास पॉटेंशल की कितनी वैलियू है उस वैलियू को नाम हम क्या है ना उसका जो नाम होगा वह होगा अलेक्ट्री पॉइंट पॉइंट चार्ज ठीक है समझा आ गया अब इसकी चलने डेरिवेशन की तरह एक बंदेने का अब मैं डाइग्राम इधर करके बनाता हूं बंदेने का सरभी वो कुछ इससे जो प्रीवेस हमने जो टॉपिक पड़ा है वो क्या नाम था उसका बई पॉडेंशल ग्रेडियंट है बई पॉडेंशल ग्रेडियंट की कहानी समझ आ रही है जो कि मैंने आपक तो यह कहानी के मताबिक यह इसकी फील लाइन है तो यह मल्डिवल डिरेक्शन में फैली होंगे आपको पता ही है तो जगा की कमी की वज़ा से हम सिर्फ इस दिरेक्शन में बनाते इधर भी होंगी हर साइड पे होंगी यह आपकी तरफ भी होंगी मेरी तरफ भी होंगी ठ करना है तो इसलिए मैं बात की के रोले में नहीं पड़ूँगा इसको सीधा करके बना लेते हैं से बिलकुल ठेक है अच्छा अब हमने इस एक पॉइंट पर पुटेंशल को फाइंड करना है तो उसने का सर बहुत मसला ही कोई नहीं है मैंने का क्यों जी उसने का स्पोस कर ल शीडियू है कि A पर आपने मीट करनी और आप चार्ज को कहां पर कहां से ले किया है इन फिनिटी से मैं का क्यों इस थिए इन फिनी पर रख दूं तो उसका उसम्झे से यह पर लाओंगा तो जो उस वक्त तक जितना भी इसके अंदर पॉटेंशल स्टोर होगा वह क्या लाएगा इसका एपसुलूट पॉटेंशल ठीक है एड़ पॉइंट एक लेकिन उसने का सर फिर इसके लिए तो हम यह वाला फार्मूला लगाएंगे कहानी बड़ी असान सबस्क्राइब कर मतलब है कि जो आर है वो यहां से यहां तक होगा और यहां से यहां too अ kannst perform कर लो कि जो पॉइंट भी था इन्वीनिटी पर है बहुं दूर इस जगापे है जहां पर इसकी इसकी बनियाद би नहीं कर लिए तो आर भी बहुत ज्यादा मैंने के या डेल आर हो जाएगा point a minus point b ठीक है यह जाएगा और point b इंफिनिटी पर है आप साउच कर लो मैंने का यार कोई गडबड हो रही है गडबड हो गडबड क्या हो रही है मैंने का गडबड यहां पर यह हो रही है कि जो आपकी e है यह तो यह है वन ओवर फॉर पाई एप्सेलन नाट क्यू बाई आर्ट स्केर मैंने का हाँ तो उसने का से गडबर क्या है मैंने का गडबर यह है कि यह आपकी वेरियेट कर रही है चेंज हो रही है और अगर आपको याद हो इसकी बात करें अलेक्ट्रिक पॉटेंशल डिफरेंस की तो इ इपिंग दी चार्ज इन अलेक्ट्र स्टाटिक इकलिवर में नेट फोर्स उसके उपर हमने क्या रखनी थी जीरो यानिका कॉंस्टंट फोर्स से हमने सारा काम करना था अब फोर्स कब कॉंस्टंट होगी एफ इस इक्वल टू क्यू ए यही बनते क्यू नोट यह तो लेवाप इतनी दूर से लारे हो चारँ तो और के सकेर्ड कहसाब से यह तो चेंज होना है जब यह अच्छा और खास चेंज होना है हमारी तो सारी कैльकुलेशन में गड़बर होजानी है तो फिर क्या करें फिर करने के लिए हमने क्या करना है हमने इसकुछ ऐसा जुगार लगाना है कि ए हमारा कॉंस्ट्रेंट रहे तो उसके लिए हम क्या जुगार लगाएंगे हम जुगार लगाएंगे कि पॉइंट बी कहां पर किसके पास पड़ा हो पॉइंट एक इतना समाल चेंज इन रेडियस हो कि ए चेंज होने के मतलब कि जो हम यह कहेंगे कि भई डैल एके प्रोकक्सी मेटली क्या हो जाएगा जीरो चेंज इनी जीरो हो जाएं कि मातलब बना कि हम ने को एक कि इतना करीब कर देना कि कि इनके दिर्मयान गाल रेडियस जो चेंज होना है मतलब जो आर के हसाब की दो वैलीव है वнд इतनी काम हो जाएकर अप इसका जो यह R को सिर्फ solve करना पड़ेगा बाकी कहानी हमारे पास solve है हमने point A और B को एक दूसरे के बहुत जादा करीब ले लिया ठीक है तो point A से point B के दरम्यान का point A से point B के दरम्यान का potential का difference suppose कि point B बहुत करीब पड़ा है point A के E की value आपको पता है और यह हमारे पास है point A जहां पर जाना है क्योंकि हम इधर सिदर आ रहे हैं इधर सिदर क्यों आ रहे हैं यह समय लेते हैं अब हमारे पास charge कौन से है यह वाला positive charge अब मुझे बताओ यह इधर आते हुए energy store करेगा यह इधर जाते हुए जाहिर सी बात है opposite क्योंकि इधर लाने के लिए work करना पड़ेगा इधर तो यह खुद जाएगा क्योंकि positive positive को repel करेगा इसका मतलब है मैं इसको पकड़ कर ऐसे लेके होंगा जब मैं इसको पकड़ कर ऐसे लेके होंगा तो इस side पर लाते हुए तो मुझे वर्क करना पड़ेगा और जब वर्क करूंगा तो वही वर्क इसके लिए किस शकल में स्टोर हो जाएगा इनर्जी या दूसी चीज वर्क डान पार उनर्ट चार्ड हो का होगा potential का difference इसका मुझे तब ही potential की sense में हम कहेंगा यहां पर potential है अब वर्क करने के लिए हमें इसको किस में रखना पड़ेगा electrostatic equilibrium में जब मैं इसको electrostatic equilibrium में रखूंगा तो मुझे net force जो हमारी force हा उसको क्या रखना पड़ेगा constant ठीक है जब force को constant रखूंगा constant पकड़ते हूँ इसको इधर ले कि आऊँगा तो उस वक्त जो work done per unit charge होगा वो होगा इन दो points के दिम्यान का potential का difference ठीक है और वो कुछ यू लिखा जाएगा del v is equal to work of point a to b b to a all over q naught ठीक है जी तो यह वाली scene हमारा यह वाला scene चलेगा अब हम इसको आगे solve करते हैं अब इन दोनों points के दिम्यान में जो distance होगा न r इसको बोलते है mean distance ठीक है mean arithmetic mean ठीक है तो उसकी sense में हम इससे solve करेंगे अब जरह हम solve करते हैं तो यह वाली जो पूरा solution है यह आपने faster physics में किया था लेकिन इधर उसने एक नए अंदाज से किया है वो नए अंदाज है geometric mean वाला तो हम दोनों ही try करेंगे तो सबसे पहले तुम्हें लिखूँगा कभी del r क्या है और end में इसकी definition भी लिखते है del r क्या है r b minus r e यहीं बनता है b ज्यादा है minus r e ठीक है और यहां से r b किसके बराबर आता है del r plus हमारे पास r e यहीं बनेगा लेकिन हमें तो चाहिए नहीं ना हमें चाहिए r r क्या इनके द्रम्यान का mean अब mean क्या होता है कि first term plus second term divided by 2 यह mean होगा और वैसे भी field इन दो points के द्रम्यान वाली लेनी है इधर इधर का तो हमारे सा तर्लुक ही नहीं है इधर से लेकि इधर वाली field का तर्लुक है हमारी यह जो e है इधर यह वह वाला e है जो इन दो points के द्रम्यान वाला है तो द्रम्यान वाला इसलिए कि यह दुन्हों एक दूसरे के बहुत करीब है इसलिए मैं इनके द्रम्यान की mean value लेना पसंद करूँगा ना वो कहें का सर मेरे सा ज्यात वी मेरे से तरफ काम field ही ना वो कहें इसलिए mean value ठीक है आर बी की ज़रा यहां पर value put करें यह अभी जो मैं आपको करवा रहा हूं यह सारा method है arithmetic mean वाला हम geometric mean से करेंगे जोको book ने हमें direct करके दिया वो भी देखते हैं आर आर बी की values रपूट करें डेल आर प्लस आर ए डिवाइड़ बाई टू तो यह जगा टू आर ए प्लस डेल आर डिवाइड़ बाई टू यह टू इदर डिवाइड होगा तो इदर बचेगा इसे लिख दे तो यह टू दोनों के divide करेगा ऐसे यह इसे काट गया तो इदर क्या बचा इदर इस साइड पर तो left साइड पर तुमारे आर चाल रहा है न वैसे का वैसे तो इदर बचा आर-ए-प्लास डेल आर बाई तो लेकिन हमें आरर नहीं चाहिए हमें अरर का स्केर चाहिए तदर स्केर कर ओंगा तदर भी ओलिख स्केर हो जैगा इदर बचेगा आर ए का होलिख डeld आर का square divided by 4 plus 2ab 2ab यही बनेगा यह से गड़ जेगा तो इधर क्या बचेगा r a का square यह वाली term मैं neglect कर सकता हूँ बच्चों ने पुछा स्थाज जी यह वाली term क्यों neglect हो सकती है कोई वजा वजा यह बनेगी इधर के हमारे पास देखो इनका change यह जो इतना सा है यह जो इनके दरम्यान का जो फर्क है यह बहुत क्रीब है तो बहुत छोटी quantity है छोटी quantity में जैसे आप कहलें भी 0.1 0.1 का आप scale लेता है 0.01 यह उससे भी छोटी होगी और उसको further 4 पे divide करना तो यह और छोटी होजगी इतनी छोटी हो सकते है कि हम इसे neglect कर सकते है neglect होगी तो इधर बचली ra और del r अच्छा अब इसको देखते है ra का square plus ra del r की value क्या थी rb minus ra ठीक है तो जब आप इसे solve करेंगे तो यह वाली value अंदर दाकर ra rb हो जाएगी और minus ra का square हो जाएगा यह इससे cut जाएगा तो हमारे पास जो r है वो finally बचेगा ra और rb sorry r square इस साइड पर r square चलता r square बचेगा ra into rb ठीक है तो यह था arithmetic के मताबिक जो कि first year में हमने solve किया था ठीक है लेकिन इसको अब हम इधर geometric mean के मताबिक भी करेंगे किसी ने पूचा जो geometric mean के मताबिक क्यों कर सकते है arithmetic के मताबिक उसकी वज़ा यह है कि यह चुंकि यह point a और भी एक दूसरे के इतने करीब है कि यहां पर geometric mean का जो ratio वाला होता है वो math वालों को पता होगा कि वो इस पर apply easily हो सकता है common ratio वाला वी factor है वो क्या होता है कि higher divided by lower higher divided by lower higher यह है divided by lower यह आ रहे है यहां से लेकि यहां तक आर था यह फिर higher divided by lower ठीक है तो यह दोनो goodव इस होती है बराबर होती है नहीं के rd by r divided by r इसे और इससे आगे कौन है और divided by r इससे पीछे वाला यह एक common ratio है ठीक है इस common ratio मताबिक जो r square वो किसके बराबर आ रहा है r a और r b तो देखो यह और यह यह सेम बने है तो आप चाहिए इस method से कर ले तो question नंबा हो जाएगा चाहिए इस method से कर ले तो भी ठीक है अब अब क्या करना है अब हमने just values को put करना है equation के ले ठीक है और फिर आगे इसको समझते है इसको अगर note करना note कर ले ठीक है वीडियो को pause करके मैं erase करके फिर आगे further calculation करता हूँ नाम भी उड़ा देखते है आगे हमारे पास इधर मैं लिखता हूँ terms जो हमारे पास बनी थी वो terms में हमारे पास इधर आ रहा था del V is equal to minus E del R ठीक है तो यहाँ पे del R आपने कहा था भई R A minus R B point B से यह तक लेकर आना है image मैं आप देख सकते हो del V, del V क्या था potential at point A minus potential at point B ठीक है क्योंकि A पर जादा है B पर काम में ठीक है और E की value E की value थी 1 by 4 pi epsilon not Q over R square जो के Q है यह वो main chart था जिसकी field को हम बात कर रहे थी ठीक है अब और यहाँ पर हमने जो अभी calculation यह उसके मताबिक जो R square था वो किसके बराबर आया R A और R B तो आपने just यह put करने है तो इन्हें मैं इदर put करता हूँ V A minus V B इस equation में equation 1 में यह वाली कहानी पूट की जाएगी ठीक है यह minus को अंदर multiply करते हैं अंदर del R यह था R A minus R B तो यह equation कुछ हमें यूँ पलटती नजर आएगी R B minus R A ठीक है जी इस side में तो आपको पता है ना V A minus V B है तो इदर हम लिखते है इसकी बहरी 1 over 4 pi epsilon not Q by R square into R B minus R A ठीक है यह जाएगा 1 over 4 pi epsilon not Q over R A R B मैंने R square की जाएगा R A R B पूट कर दिया और इदर क्या बचा R B minus R A ठीक है इसको वैसी रहने दे 1 over 4 pi epsilon not Q यह क्या होगा R B minus R A यह mathematics के मताब़ेगा यह दोनों पर जाकर क्या देदेगा division एक बार इसको इसके नीचे डिवाइड करेगा एक बार इसको इसको इसके नीचे तो इज़र लिखते है 1 over 4 pi epsilon not Q वैसे बाहर ठीक है into R B आज़ेगा R A R B minus R A R A R B यही बनेगा यह से cancel out हुआ यह से cancel out हुआ तो इदर हमारे पास जो final बनेगी वो बनेगी 1 over 4 pi epsilon not ठीक है और Q वैसे ही इदर आज़ेगा 1 over R A minus 1 over R B अच्छा अब यहां से हमारी further कहानी शुरू होगी आगे की तो इसका मतलब है यह वाली चीज V A minus V B के बराबर है ठीक है अब मैं दोबारा वो image बनाता हूँ इदर यह positive charge है जो के Q है यह इसकी field line है और यहां पर हमने दो point consider किये थे point A और point B ठीक है अब suppose कर ले suppose कर लें के point B चुंके हमने ऐसी जगह से लेना है जहां से सब के लिए equality आजाए कोई बन्दा यह ना कि मेरे साथ जाती ही है मैं तो इदर से काम करके लाया है वो उदर से करके लाया है उसको मुझे कम favor मिल रिया है यह हाला काम नहीं तो हम suppose कर लें चुंके हमने absolute निकालने absolute के लिए सबको एकवर रखना है suppose point B is at infinity point B is at infinity ठीक है तो अब मुझे बताओ कि अगर infinity पर है तो क्या infinity का मतलब है इसकी हदूर से बाहिर है तो क्या यह मामा लगता है उसके उपर किसी किसम की force यह potential apply कर सकता है उस नहीं कर सकता without ना यार मेरी यह दूद में नहीं हो मेरी territory में आइओ तो मैं क्यासे कर लूँंग apply तो फिर मैं Tei तो फिर point B का distance होगा इस charge से क्या अगलाएगा infinity आपको पहले बताया जैसे के मैं आपके पास इधर खड़ा होता हूं कैमरे के अब ये मेरा हाथ इस बोर्ड तक नहीं जा रहा तो मेरे हाथ से आगे और उससे आगे जितना भी एरिया है वो मेरे लिए ला मैदूद है मैं उस तक रसाई नहीं कर सकता तो वो क्या होगा इनुफिनिटी यह वाली टाम्स हम इधर पूट करेंगे नोट डाउन करना है वीडियो पास करके नोट डाउन कर लें ठीक है अच्छा तो अब हमारी ये लेफ्ट साइड पर जो वैल्यू थी वो थी वी ए माइनस वी बी विच इक्वल टू वान ओवर फॉर पाई एप्सिलन नाट क्यू इंटू वान ओवर आर ए माइनस वान ओवर आर बी यही थी अब इस कहानी के अंदर हमने ये चीज़ें पूट कर रही है तो अब वी वी जीरो है तो इधर क्या बचेगा जस्ट इस सेट पर बचेगा वी ए इस इक्वल टू वान ओवर फॉर पाई एप्सिलन नाट क्यू भाई वैसे ही वैसे ही वान ओवर आर ए माइनस वान ओवर इ एप्सिलन नाट क्यू ओवर ठेक है तो इसका मतलब है कि जो पॉइंट ए पर पॉइंट बी को तो हमने पकड़ के लेगे ना इन फिंटी पे पॉइंट ए पर जो पॉडेंचल है वो क्या होगा कि सिरफ और सिरफ इस चार्ज क्यू और यहां से यहां तक का जो डिस्टन्स इस पर डिपेंड कर रहा तो इसका मतलब है कि यह पॉइंट ए अगर मैं जनल फॉइंट बी पर कितना होगा यह पॉइंट यहां पर कोई भी बन्दा कहले भी पॉइंट सी पर कितना होगा तो हम यह थोड़ी ना कहेंगे पॉइंट आर सी और यह चार्ज क्यू हम कहेंगे जनरल फोम में कि इसको जनरल फोम में हम लिख देंगे के जो potential at any point है वी वो ब्राबर होगा 1 over 4 pi epsilon not q over r तो यह जनरल फोम में electric potential होगा at a point कोई पी point हो बस उसका में radius पता हो distance पता हो तो नोड करना है? कर लें अब इसको जड़ा हम statement की शकल में जड़ा कह लिए इसको statement की शकल में आप कहोगे के electric potential at a point due to a point charge electric potential at a point due to a point charge ठीक है अब आगे इस इक्वल टू वर्क डान उसने का सब्सक्राइब यह वर्क डान फिर टांग डार है वर्क डान इन ब्रिंगिंगा यूनट पोस्टिफ चार्ज वो जो मारा टेस्ट चार्ज था पोस्टिफ चार्ज लेकिन तब point B से लए थे अब कहां से लेंगे यूनिट पोस्टिफ चार्ज फ्रॉम कहां से इनफिनिटी टू डैट पॉइंट अब इसको डाग्राम में आपको बनाकर दिखा देता हूं ठीक है तो जाहिए बात उद्दर हमने कहा थे स्केलर कॉइंट अब भी स्केलर है ठीक है तो यह हमारा था ट है यह पॉइंट यहां से यहां पर लाने का जो भी वर्क वाथा फ्रॉम ब्रिंगिंग फ्रॉम इंफिन्टी टैडबाइट और आगे भी था इन लेक्रोस्टेटिक कीपिंग दी चार्ज इन लेक्रोस्टेटिक ठीक है इन इकलिवरियम अच्छा आपने पॉइंट एस बी होगा इसको इलेक्रोस्टेटिक में रखते हुए वह उस जगा पर क्या होगा एलेक्रिक पोटेंशल एड़ एट स्पैसिफिक पॉइंट ए तो इससे खपने से चाथ हमने इसके जो मैथमाटिक्स की उसके मताबिक हमें यह पता लग गया कि इस जगा का सिरफ हमें आर चाह क्या यह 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 लिखा जा सकते है इसका मतलब है कि पॉटेंचल ए डाट पॉइंट जास्ट डिपेंड ऑपॉन डेक्ली टु चार्ड पढ़ा होगा तो ज्यादा होगा पॉटेंशल चार्ज चार्ज कम होगा तो कम होगा और इनवर्सलिक टो आर फील्ड आर स्केयर के यह point B है तो R A यह R B होगा यह looking to be R A यह R B जादया होगा यहां ऎको निजर आरहे है आरहा है! यह r B यह r A मुझे बताओ कि मैं यहां से कर old test Ты चार लेका आतो शुनिकर आरहूं मैंने पहले point B तक लाना है यहां तक लाकर मुझे यहां तक लाकर यहां ए इसके दोनों का आरे और आरेर दोनों क्या है स्कीम है ठीक है यानिक इसको कॉंस्टेंट रख रहे हैं अब मुझे बताओ कि मैं टेस्ट चार्ज को ए पर लाने के लिए इससे जो मुखालफ़त मिलेगी वह ज्यादा मेरे लिए मुखालफ़त आपको यह चोटा सा बच्चा है इसकी मुखालफ़त कम होगी इसका मतलब है तो इसके बाद पोटेंशल भी क्या होगा ज्यादा होगा यह था आपका लॉंग कस्चन इंपॉर्टन लॉंग कस्चन इससे आप त्यार कर ले और काफी चांसे दाए के बोर्ड के एक्जैम में आपता है अगर इसमें के कन्फूजन हा तो वो कमेंट में बताए वीडियो लाइक करें और शेर करें थेंक यू